दोस्तों नमस्कार आदाप सत्रीय गाल नियोज क्लिक के कारिकरम नियूज मंथन के साथ मैं उर्मिलेश बिहार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार अपनी पाटी के अध्यक्ष रहे राजी उरंजन सिंग उर्फ ललन सिंग को हटा कर हटा कर क्या उन्होंने इस्तिपा दिया सहमती से दिया लेकिन कहा यही गया कि उनको हटाया जा रहा है तो हटा कर के फिर से वो अध्यक्ष बन गए तीसरी बार वो अपनी पार्टी के अध्यक्ष बने हैं दोस्तों और इस तरह की political parties में इस तरह का जो change है इस तरह का जो बदलाव है वो होता रहा है कोई नई बात नहीं है ये उस तरह की party जे डियू या बहुत सारी ऐसी party नहीं है जो एक party का कोई रास्ट्री अधिवेशन तीन साल के बाद होगा या पांच साल के बाद होगा उसी में बदलाव होगा ये कभी भी बदलाव हो जाता है इस party में भी ऐसा हुआ है लेकिन दोस्तों मैं आज इस पर बात नहीं कर रहा हूँ कि विस्पर बहुत कुछ कहा जा चुका है अभी जो अटकल नितिश कुमार जी के बारे में लगाई जा रही है कि वो भारती जनता पार्टी लेड एंडिये की तरफ जा सकते हैं टीवी पुरम का एक बड़ा हिस्सा पिछले चार-पांच दिन से इसकी भविश्य बानी किये जा रहा है कि वो एंडिये में जा रहे हैं और कुछ तो ये भी कह रहे हैं खासकर बिहार से जुड़े कुछ टेलिविजन चैनल या यूं कहा जाए कि कुछ यूट्यूबर्स भी ये कह रहे हैं कि वो दो उनको पद दे रहे हैं बकायदे एलान किये जा रहे हैं कि एक तो वो गोवा के गौवर्नर बन जाएंगे किंद्र सरकार उनको गोवा का गौवर्नर बना देगी और भारती जनता पार्टी का कोई व्यक्ति चीफ मिनिस्टर बन जाएगा यानि वही point person है और वो coordinate कर रहे है इस तरह की तमाम गपबाजी हो रही है अठकलें लग रही है लेकिन दोस्तों ये माना कि निताओं के शब्द और कर्म में फर्क होते हैं लेकिन मैं जब जनता दल यूग की रास्टी कारेकारणी में पारित प्रस्ताओं को मैं जब देख र मावली को देखने के बाद उनका political content देखने के बाद मैं या कोई भी व्यक्ति जो किसी व्यक्ति किसी पार्टी किसी धारा की राजनितिक शब्दों पर गवर कर करे और उन पर भरुसा करे वो यकीन ही नहीं कर सकता है कि फिर से नितीश कुमार भारती जनता पार्टी की गो जनता दल्यू की राश्टी कारिकारणी में वो पहले की जनता दल्यू जो रही है जिस तरह मैं बीजेपी में वो आते जाते थे उससे qualitatively different है शायद ही कभी जेडियू ने इस तरह से attacking भारती जनता पार्टी RSS की राजनीति पर इस तरह से हमलावर होता हुआ राजनीतिक प राजनीतिक प्रस्ताव में कहा है कि भारत की समवैधानिक्ता को अमबेट कर द्वारा बनाए समविधान को नश्ट करके उसकी जगह मनस्मृती को स्थापित करने की कोशिश कर रही है भारती जनता पार्टी अपनी सरकार द्वारा ये कहा गया है यानि मनस्मृती राज भारत में लाने की कोशिश हो रही है आज के दोर में ये नितीश कुमार की पार्टी कह रही है उनके अध्यक्षता के काल में अब आप सोचिए इसके अलावा वो क्या कहते हैं शीत कालिन सत्र में विपक्षी सांसदों का जो निलंबन हुआ उसकी आगे आये कि पूरे देश में इसको होना चाहिए और दोस्तों जो प्रस्ताव है जो इनका राजनितिक प्रस्ताव है उसमें जो कुछ मुद्धे हैं कि धलित अधिवासी माइनार्टी कम्म्यूनिटी के जो मुद्धे और कंसर्न हैं कि सरोकार हैं उनको काउंटर करने के यही भारती जनता पार्टी की मुझुदा सरकार सनातन के मुद्दे को उठा रही है सनातन का जो पूरा आख्यान है ये जेडियू कह रही है ध्यान रखिये जेडियू कह रही है कि दलित आदिवासी और माइनार्टी के मुद्दों को और उनके सरोकारों को काउंटर करने के लिए भारती जंता-पाटी सनातन के आख्यान को प्रिचारित कर रही है और स्थापित करने की कोशिश कर रही है यह कहा गया है मनिपूर में हिंसा और लोगों अमहिलाओं पर जो सेक्स्वल जो हमले हुए यो यौन हमले हुए यौन हिंसा होई उसकी वो पूर भरसना कर रही पार्टी ब्रजभूशन शरण सिंग के संदर्म में भी बात की गई है प्रस्ताओं में और जो महिला पहलवानों की उपेक्षा पर चिंता जाहिर की गई है इसके अलावा दोस्तों साफ कहा गया है कि भारती जंता पार्टी की मौजूदा सरकार देश के फेडरल ढाचे और स नितीश कुमार जी के प्रयासों की भरपूर प्रसंशा की गई है और इस प्रत्या को आगे ले जाने की बात है उनका कहना है कि प्रस्ताओं कहता है कि नितीश जी के एंडिये से 2022 में अलग होने का जो फैसला था पार्टी कह रही है कि नितीश जी ने 2022 में एंडिये से बिहार में अलग होने का जो फैसला किया वो बिलकुल वाजिप था और इसके लिए कारेकारणी ने उनको बधाई दी है इसके अलावा एक और बात है जो मैं समझता हूं कि बहुत महत्पूर्ण है और वो यह है कि फासिजम की और कदम बढ़ाती भारती जनता पार्टी का उल इशकुमार जी फिर से भारती जनता पार्टी में चले जाते हैं उसके साथ चले जाते हैं एंडिये में जैसा कि टीवी पूरम में प्रोपगेंडा चल रहा है तो इसको क्या कहा जाएगा क्या कोई व्यक्ति कोई पार्टी अपने शब्दों से अपनी विचारधारा से तब तो फिर शब्दों की कोई मर्यादा नहीं रहेगी शब्दों के अर्थ बिलकुल खत्म हो जाएंगे ये माना की भारत में सियासत में या समाज में भी देखा जाता है कि हमारे शब्द और कर्में बहुत अंतर आ गया है कथनी और करनी का बहुत बड़ा फर्क है बड़े अपने को intellectual लोग कहते हैं उनमें भी ये दिखा जाता है लेकिन क्या एक पार्टी जिसकी लाखों की membership है जो सरकार चला रही है क्या वो शब्दों से इस तरह उल्टी मार सकती है तो इसी लिए दोस्तों मैं शब्दों में भरोसा करने वाला व्यक्ति हूं और एक ज लेकिन आपने राजनितिक प्रस्ताव पारित किया है अपनी कारेकारणी में समूची रास्ती परिशात कारेकारणी सम्मे संपुष्ठ हुआ है ये प्रस्ताव और ऐसे में अगर आप मनुस्मृती को लागू करने की बात जो आपने कही है तो मनुस्मृती लागू करने य तो निश संदे शब्दों के अर्थ खत्म हो जाएंगे और लोगों का भरोसा उठ जाएगा इसलिए मैं समझता हूं दोस्तों कि टीवी पुरम में जो एक प्रोपेगेंडा है ऐसा लगता है कि वो भारती जनता पार्टी जो चाहती है उसको प्रचारित किया जा रहा है और जाहिर है भारती जनता पार्टी को 40 लोग सभाज सीटों वाले बिहार में नितिश कुमार अगर उसके साथ फिर से आ जाते हैं तो सोने में सुहागा वो काफी सीटें जीच सकती है इसमें कोई दोराय नहीं क्योंकि बिहार में अभी भी नितिश कुमार का एक आधार है तो RJD जो एलाइंस है जिसमें कॉंग्रेस है जिसमें लेफ्ट गृप्स हैं लेफ्ट पार्टीज हैं इनके साथ जा रहा है और नितिश कुमार कमजोर हो रहे है इसलिए नितिश कुमार ने इस छटपटाहट में अपने को अलग किया या यूं कहा जाए कि राजी उरणज लग रही हैं फिलाल मुझे और मुझे तो लगता है कि नितिश कुमार ऐसा ऐसी गलती शायद नहीं करेंगे जो उनके पार्टी के अपने डाकुमेंट के खिलाब चला जाता हो तो आज ये मैं आपके सामने कहना चाहता था तो नमस्कार आदाब सत्रियकाल